नमस्कार, स्वागत आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि क्या होते हैकंगारू कोर्ट। आपने कोर्ट के बारे में तो सुना ही होगा, कोर्ट कचहरी। अब उस कोर्ट से पहले एक काम करिए, कंगारू वर्ड और ऐड कर दीजिए तो ये बन जाता हैकंगारू कोर्ट। अब इसका मतलब क्या होता है और ये सुर्खियों में क्यों आए? क्योंकि अभी हाल ही में Chief Justice of India है सीवी रमन्ना जी के द्वारा कहा गया कि जो हमारे देश में आजकल कंगारू कोर्ट चल रहे हैं, मीडिया के द्वारा ट्रायल सुनाए जा रहे हैं, यानी कि आजकल जो मीडिया है वो एक तरीके से जुडिशियल का काम कर रहा है, लोगों को फैसला सुनाने का काम कर रहा है। जो आज की डेट में जर्नलिज्म को छोड़कर मीडिया कोर्ट के काम को निभाने में लगा हुआ है, ये सीवी रमन्ना के, सीवी रमन्ना जी के द्वारा अभी हाल ही में यह बात बोली गई है। तो इस करके कंगारू कोर्ट जो है ये वर्ड सुर्खियों में आ जाता है और हमारा फर्ज बनता है कि इसको जाने कि एक्चुअल में ये बात बोली क्यों गई है, क्या हो गया है आज की डेट में जो मीडिया है वो कैसे एक एजेंडे के तौर पे वो काम करती है, न्यूज़ को लेकर एक जो उनके एजेंडे को सूट करता है आज वही न्यूज़ चलाई जाती है। भारत में अगर और भी अगर चीज़ें आ जाती हैं जैसे बेरोजगारी होती है, या फिर हम बात करते हैं भ्रष्टाचार, या फिर हम बात करते हैं महंगाई, इन सब के ऊपर बात ना होकर इनके एजेंडे को सूट करने वाली जो न्यूज़ है वही आज की डेट में चलाई जा रही है। ये जो आरोप है वो सीवी रमन्ना जी के द्वारा लगाया गया है मीडिया के ऊपर। खैर, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, जहां पर आप लोग इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अभी जैसे जो भारत के Chief Justice of India है सीवी रमन्ना जी के द्वारा कहा गया कि जो मीडिया है एजेंडा आधारित बहस करवाती है और कंगारू कोर्ट जो है वो चल रहा है भारत में, जो आज की डेट में एक तरीके से कहें कि जो लोकतंत्र है भारत का उसके लिए सही नहीं है। अब बात कर लेते हैं कि सर ये कंगारू कोर्ट होता क्या है। देखिए कंगारू कोर्ट क्या होता है, एक तरीके से पैरेलल कुछ लोगों का एक ग्रुप होता है जो जुडिशियल सिस्टम के अकॉर्डिंग जो एक पैरेलल चलाया जाता है, जहां पर जुडिशियल सिस्टम में हम देखते हैं कि सारे फैक्ट जांचे जाते हैं, सारे तथ्यों को वहां पर जांचा जाता है, तब जाकर एक जजमेंट पास किया जाता है। वहीं जो कंगारू कोर्ट है यहाँ पर कुछ लोगों के द्वारा पहले ही ये निर्धारित कर दिया जाता है जो एक्यूज होता है उसके खिलाफ कि यही दोषी है और इसको ये सजा मिलनी चाहिए, बिना जांचे परखे ये अपना फैसला दे देते हैं। ये सबसे पहले ओरिजिनेट किया गया था कंगारू कोर्ट ऑस्ट्रेलिया के अंदर, लेकिन ये रिकॉर्ड किया गया था यूएसए के अंदर कैलिफोर्निया गोल्ड रश 1849 के अंदर। सोवियत संघ के, सोवियत संघ यानी यूएसएसआर में जो स्टालिन ईरा था उस वक्त कंगारू कोर्ट काफी एक आम धारणा बन गई थी, लोग अपने फैसले वहां पर देने लग गए थे। Soviet great purge Moscow trial के रूप में काफी ज्यादा प्रसिद्ध हुआ था कंगारू कोर्ट के तौर पर।
अब बात कर लेते हैं जो ये मीडिया ट्रायल, एक तो कंगारू कोर्ट हो गया। कंगारू कोर्ट में मैंने आप लोगों को बताया कुछ लोगों का एक ग्रुप होता है, जैसे एक मॉक इंटरव्यू होता है ना, जिसमें एक रियल इंटरव्यू होता है। जब UPSC में एक जाते हैं तो एक रियल इंटरव्यू होता है, वहां पर उससे पहले कुछ लोग मॉक इंटरव्यू भी देने जाते हैं ताकि एक उसका एक आभास हो जाए कि इंटरव्यू में क्या पूछा जाएगा। तो ऐसे ही एक मॉक कोर्ट भी होता है जिसको कंगारू कोर्ट कहा जाता है, जहां पर ऑलरेडी डिस्कशन चल रही होती है, बिना सोचे समझे वहां पर एक अपना जजमेंट पास कर दिया जाता है कि हाँ ये एक्यूज्ड है, इसने ये काम किया होगा, इसको इस तरीके की सजा मिलनी चाहिए वगैरह वगैरह, वो सब चीजें कर रहे होते हैं बिना कोई वहां पर जांचे परखे। ये होता है कंगारू कोर्ट। और अब बात करते हैं मीडिया ट्रायल। अभी हाल ही में मैं बात करूं 20वीं सदी में, देखिए मीडिया ट्रायल, क्योंकि अभी हाल ही के टाइम में जैसे इंटरनेट ने बूम किया है, सोशल मीडिया ने बूम किया है, तब ये जो वाक्यांश है 20वीं सदी के अंत और 21वीं शताब्दी के शुरुआत में किसी व्यक्ति की प्रतिष्ठा पर टेलीविजन और समाचार पत्रों के कवरेज के प्रभाव का वर्णन करने हेतु कानून की अदालत में किसी फैसले के पहले या बाद में अपराध या बेगुनाही की व्यापक धारणा बनाने के लिए लोकप्रिय है। यानी कि जजमेंट दे दिया गया या जजमेंट नहीं दिया गया, वहां पर उसके ऊपर बहुत ज्यादा बहस होनी स्टार्ट हो जाती है। हाल ही के दिनों में काफी सारे उदाहरण हमें देखने को मिले कि मीडिया में जो आरोपी के खिलाफ मीडिया ट्रायल करके न्यायालय द्वारा फैसला सुनाए जाने से पहले ही अपना फैसला सुना दिया जाता है। इससे काफी ज्यादा नुकसान होते हैं कि भाई कोई मीडिया के अंदर ट्रायल चल रहा है या फिर कोई एक्यूज्ड है, उसके खिलाफ वहां पर बहुत सारी बातें हो रही हैं, डिबेट हो रही हैं, वहां अपने ही फैसला दिया जा रहा है, तो इससे काफी ज्यादा नुकसान भी होता है। उसके बारे में हम बात करेंगे। संवैधानिकता की बात करें कि अब काफी सारे बोलेंगे कि ये सब चीजें हो रही हैं तो इसको बंद क्यों नहीं कर दिया जाता। देखिए हमारे देश के अंदर मीडिया ट्रायल शब्द कहीं पर उल्लेख तो नहीं है संविधान के अंदर, लेकिन इनडायरेक्ट तौर पर यह शक्ति भारत के संविधान के आर्टिकल 19 के तहत मीडिया को प्राप्त है। अगर बंद कर दिया जाएंगे ये मीडिया हाई हाई करने लग जाएगी, देखिए देखिए मीडिया को दबाया जा रहा है यहाँ पर। तो भारत के भारत के संविधान में आर्टिकल 19 प्रत्येक व्यक्ति को अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता प्रदान करता है। अब मीडिया ट्रायल के जो इस तरीके के काम हो रहे हैं, इससे क्या इंप्लीकेशन है या फिर कहीं इससे क्या प्रभाव पड़ते हैं। एक तो यहाँ पर जुडिशियल फंक्शनिंग जो है वो काफी ज्यादा प्रभावित होती है। न्यायाधीशों के खिलाफ एक संयुक्त कैंपेन चलाए जाते हैं, पर्टिकुलर ऑन सोशल मीडिया के ऊपर। अभी हाल ही में जैसे हमने देखा है जो हमारे देश के जो हम सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस हैं उनके खिलाफ कैसे सोशल मीडिया के ऊपर एक कैंपेन चलाया जाता है, उनको कैसे एक नेगेटिव शेड के अंदर दिखाने की कोशिश की जाती है। और मीडिया ट्रायल जो है वो अफेक्ट करती है जुडिशियल फंक्शनिंग को। फॉर एग्जाम्पल किसी भी एक जजमेंट आने वाला है उसके ऊपर मीडिया के अंदर काफ़ी ज़्यादा बहस हो रही है, वहां पर लोगों के सेंटिमेंट मीडिया ने किसी दूसरे के पक्ष में कर दिए हैं। अब वो जजी जो जज हैं वो उस चीज़ को देख रहे हैं जिससे उनको जो यहाँ पर मीडिया के द्वारा जो चीज़ें की गई हैं उनके मानसिक या फिर कहें कि उनके फैसले के ऊपर काफ़ी ज़्यादा प्रभाव डालती हैं और वो एक तरीके से बायस्ड हो जाते हैं। न्यायालयों में जो लंबित मामले पे पेंडिंग मामले पड़े हुए हैं उनको एक एजेंडे के तहत सब चीज़ें चलाई जाती हैं, जिससे काफ़ी ज़्यादा प्रभावित होता है फैसला। नकली और असली में भेद नहीं कर पाना। देखिए आज की डेट में जैसे सोशल मीडिया की सोशल मीडिया तक लोगों की पहुंच हो गई है, या फिर हम बात करें मीडिया की लोगों तक पहुंच बढ़ गई है, तो इस तरीके का जो एम्पलीफाइंग हुआ है, बहुत ज़्यादा तौर पर लोग यहाँ पर मीडिया से कनेक्ट हो रहे हैं। तो यहाँ पर जो मीडिया है वो इनकेपेबल है ये फैसला करने में कि कौन सही है और कौन गलत, कौन अच्छा है कौन बुरा है, कौन रियल है कौन फेक है। अब मीडिया ट्रायल जो है वो कहीं सही तरीके से मामलों को तय करने में मार्गदर्शक मतलब सही फैक्टर डिसाइड कर ही नहीं पाती है कि ये सही है या गलत है, तो काफ़ी ज़्यादा नुकसान होता है इससे। अब इससे बात करते हैं गलत वर्णन यानी कि रॉन्गफुल पोर्ट्रेट। मीडिया उन घटनाओं का वर्णन करने में सफल रहा है जिन्हें गुप्त रखा जाना चाहिए था, जो चीज़ें सीक्रेट रहनी चाहिए थी उनको ये बाहर लेकर आ गया है। मीडिया परीक्षण, कथित उपयोग, जो एक्यूज्ड हैं उनको ऐसे तौर पर आ, मतलब कि जो एक्यूज्ड हैं अभी उनका फैसला आया नहीं है, लेकिन जो मीडिया क्या करेगी उनके खिलाफ ऐसे पोर्ट्रे करेगी उनका पूरा करियर ही बर्बाद कर दिया जाएगा, लोगों में उनके प्रति काफ़ी ज़्यादा गुस्सा भर दिया जाएगा जिससे उनका करियर बर्बाद हो गया। अभी हाल ही में जैसे मैं अगर मैं बात करूं जॉनी डेप का जो केस था, जॉनी डेप के केस के अंदर कैसे मीडिया ने एक भूमिका निभाई थी, उसको बिल्कुल बदनाम कर दिया गया था। तो वहां पर जब फैसला आया था, फैसले में चीजें ही अलग हो गई थी, पूरा जॉनी डेप का के, आ, मैं बात करूं करियर बर्बाद हो गया था। तो यहाँ पर ये तो बाहर का मामला हो गया, हमारे देश में भी ऐसा होता है। अब मीडिया की बात कर लीजिए, एक एजेंडे के तौर पे वो काम करते हैं, जैसे कि महंगाई हो, महंगाई के ऊपर कोई बात नहीं करेगा, सिलेंडर का जैसे कीमत बढ़ रही है, बेरोजगारी जो बढ़ रही है उसके ऊपर कोई बात नहीं करेगा। हाँ, अगर अभी आपने देखा हो जैसे रणवीर सिंह है, उसकी जो एक आ, क्या कहते हैं एक न्यूड फोटो है, वो कैसे मीडिया के अंदर आई हुई है, तो उसके ऊपर बात चल रही है। या फिर जो शादी हुई थी कैटरीना और विकी कौशल की, तो उसको लेकर कैसे हाइप क्रिएट की गई थी, वो मीडिया में कैसे चली हुई थी। या फिर मैं बात करूं ये रणबीर कपूर और आलिया भट्ट की शादी को लेकर, ये सब चीजें यहाँ पर ये चलाएंगे, कोई रियल मुद्दे के ऊपर ये बात नहीं करेंगे। लोकतंत्र के लिए सब चीजें अच्छी नहीं है। देखिए मीडिया जो जिनका एक काम होता है, एक रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, वो democracy को आज की डेट में पीछे लेके जा रहे हैं, आगे नहीं लेके आ रहे हैं, क्योंकि ये अपनी जिम्मेदारियों से पीछे हट गए हैं, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी को उल्लंघन करने लग गए हैं, लोगों को प्रभावित कर रही हैं, ऐसी चीजें ये लेकर आ रहे हैं। आप देखिए कैसी कैसी डिबेट चलाई जाती हैं इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर, नेशनल मीडिया के ऊपर अगर मैं बात करूं तो जैसी ऐसी डिबेट चलाई जाती है अपने एजेंडे को सूट करने के लिए। कहा गया है, ये सीवी रमन्ना की जी के द्वारा कहा गया है, देखिए कहा गया है उनके द्वारा कि प्रिंट मीडिया की तो कुछ ना कुछ हद तक जवाबदेही है, लेकिन इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की अभी जवाबदेही जो वो शून्य हो गई है। वो ऐसी ऐसी सिर्फ और सिर्फ अपनी पीआर, अपनी पीआर क्या कहूँ कि वो होता है ना टीआरपी, हाँ टीआरपी के लिए वो काम करते हैं। उनको सिर्फ ऐसी न्यूज़ चाहिए जो लोगों को अपनी तरफ आकर्षित कर ले, ऐसी न्यूज़ नहीं लानी है जो फायदा पहुंचाए देश को, democracy को और ज़्यादा मजबूत करे। बजाय ये आज की डेट में ऐसी न्यूज़ चला रहे हैं जो democracy को कमजोर ही कर रही है।
इसके अलावा नफरत और हिंसा भड़काते हैं। देखिए पेड न्यूज़ है, डेफिनेटली है, फेक न्यूज़ चल रही है, जनता में एक ऐसी अवधारणा पैदा कर रहे हैं जो सत्य है कोई चीज़ उसको झूठी तरीके से प्रस्तुत करते हैं, जिससे लोगों में उनका ओपिनियन चेंज हो रहा है। और ऐसी ऐसी फेक न्यूज़, पेड न्यूज़ चलाई जा रही है, लोगों को मैनिपुलेट कर दिया जाता है, लोगों के अंदर ऐसी हिंसा भड़का दी जाती है। अभी हाल ही में आप देख लीजिए जैसे हमारे देश के अंदर हिंसा भड़की है, ऐसी ऐसी फेक न्यूज़ आई थी। एक कांत यहाँ पर राइट टू प्राइवेसी, जो आज की डेट की जो मीडिया है वो राइट टू प्राइवेसी का पूर्ण रूप से उल्लंघन कर चुकी है। आर्टिकल 21 जहां पर लोगों को राइट टू प्राइवेसी दी गई है वो उसका पूर्ण रूप से उल्लंघन कर दिया गया है। इस भारत में मीडिया का कोई रेगुलेट कर सकते हैं, नहीं कर सकते? देखिए भारत में मीडिया को रेगुलेट किया जा सकता है। दो एक्ट है हमारे देश में, एक है केबल नेटवर्क अधिनियम 1995, एक है प्रसार भारती अधिनियम 1990। इसे जो है वो सूचना प्रसारण मंत्रालय और प्रसार भारती के द्वारा नियंत्रण किया जाता है। मीडिया को रेगुलेट करने के लिए भारत में चार बॉडीज या फिर कहें कि फोर बॉडीज जो है वो बनाई गई हैं। एक है भारतीय प्रेस परिषद, प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया, एक है न्यूज़ ब्रॉडकास्टिंग स्टैंडर्ड अथॉरिटी, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एनबीए। एक है न्यूज़ ब्रॉडकास्ट फेडरेशन, ये जो है उन लोगों के द्वारा बनाई गई है जिन्होंने एनबीए को छोड़ दिया, यानी न्यूज़ ब्रॉडकास्टिंग स्टैंडर्ड अथॉरिटी जिन्होंने इसको छोड़ दिया उन्होंने इस न्यूज़ ब्रॉडकास्टर फेडरेशन को बना लिया। फिर एक आती है broadcast content complaint complaint council. एक तरीके से मैं बात करूं तो ये अगर मीडिया के ये जो आ, मैं बात कर रहा हूँ ट्रायल्स मीडिया, ये खुद का फैसला खुद ही कर लेते हैं, ये इस तरीके की है। मतलब कि आपने कोई आरोप लगाया, ये आरोप जो है वो मीडिया के द्वारा ही खुद की एक अथॉरिटी बनाई गई है और ये खुद ही जांच कर लेते हैं। बहुत बढ़िया, यानी कि गलती करने वाले भी यही और अपना फैसला सुनाने वाले भी यही हो जाते हैं यहाँ पर। अब जो CJI रमन्ना जी के द्वारा ये बात बोली गई है, इसके बाद जो गवर्नमेंट है उनका क्या रिएक्शन है? देखिए लॉ मिनिस्टर हैं किरण रिजिजू जी, उनके द्वारा कहा गया कि हमारे देश की जो जो जुडिशरी है वो मोस्ट इंडिपेंडेंट है, और ये हकीकत की बात भी है। जो CJI रमन्ना जी के द्वारा जो भी अपने थॉट पेश किए गए वो उनके अपने पर्सनल ऑब्जर्वेशन है, जो भी वो मीडिया को लेकर हैं, सोशल मीडिया को लेकर, वो अपने ऑब्जर्वेशन है और वो हो सकते हैं, उनके ऊपर भी कोई बहस नहीं है। लेकिन इसके ऊपर यह नहीं बोलना चाहिए कि जो हमारे देश के जो जजेस हैं या फिर जो जुडिशरी है वो कंप्लीटली प्रोटेक्टेड है, और ये कह सकते हैं कि वो पूरी दुनिया के अंदर, पूरी दुनिया के अंदर इंडिपेंडेंट है। इतनी कहीं पर भी इंडिपेंडेंट नहीं है जितनी आज़ादी भारत में दी गई है जो जजेस हैं, जो जुडिशरी है। कैसे कह सकते हैं ये बात? देखिए अगर आप UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप एक सिविल सर्वेंट बनते हैं, आप एक आईएएस बनते हैं, तो उसके लिए आप एक एग्जाम दे के आते हैं। जो प्रधानमंत्री बनते हैं उनको चुना जाता है, लोग चुनकर भेजते हैं। लेकिन वहीं पर अगर मैं बात करूं हमारे देश में सुप्रीम कोर्ट के जजेस की, तो वो जजेस जो हैं, अभी मैं जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है, अगले चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन बनेंगे, इसका फैसला खुद सीवी रमन्ना जी करेंगे। तो यहाँ पर इससे बड़ा और आप क्या इतनी इंडिपेंडेंट चाहेंगे? अगला चीफ जस्टिस कौन होगा ये खुद chief justice of India decide करके जाएंगे, जो पुराने वाले हैं, यानी अब सीवी रमन्ना की जी खुद डिसाइड करके जाएंगे कि कौन बनेगा, उनके बाद कौन उनकी गद्दी पर बैठेगा।
इसके अलावा अगर मैं बात करता हूँ, अगर कोई भी फैसला किसी भी जजेस के खिलाफ आया जाता है तो उसके फैसले की सुनवाई खुद वही जज कर रहे होते हैं। अभी हाल ही में जो गोगोई जी जो थे, चीफ जस्टिस थे, उनके खिलाफ एक, उनके खिलाफ कुछ हुआ था कि भी एक महिला ने आरोप लगाए थे, तो उन आरोपियों की जांच खुद वो गोगोई जी जो हैं वो खुद कर रहे हैं। तो इन सब चीज़ों को देख रहे हैं, तो इतनी इंडिपेंडेंट जो है भारत के अंदर जुडिशरी को तो हमने खुद दे रखी है, तो इतनी ज़्यादा इंडिपेंडेंट कहीं पर भी नहीं है। ऐसा नहीं मान लेना है कि इंडिपेंडेंट जो जुडिशरी है वो ख़त्म हो गई है, ऐसा नहीं है। लेकिन जिस तरीके की मीडिया ट्रायल्स हैं वो कहीं ना कहीं इफेक्ट करती हैं हमारी जुडिशरी को, डेफिनेटली करती हैं। क्योंकि अभी हाल ही में आपने देखा बहुत सारे जजेस आए थे जो मीडिया के अंदर आकर अपनी बातें रख रहे थे कि हमें कैसे काम नहीं करने दिया जा रहा, जबकि ये सारी चीज़ें जो है उनको सीक्रेट रखनी थी। अब उनको लगा कि मीडिया इतनी ज़्यादा प्रभावी हो रही है तो आकर मीडिया के सामने बात की जाए, तो डेफिनेटली मीडिया प्रभावित करती है जुडिशरी सिस्टम को। ओके, अब आगे की राह क्या हो सकती है? देखिए, आगे की राह यही हो सकती है कि जो मीडिया है उसको अपना काम सही ढंग से करना चाहिए, जो उनका काम जर्नलिज्म का है वो उसमें काम करें, ना कि वो कोर्ट के काम में दखल अंदाजी करें। मीडिया एक तरीके से वॉच डॉग के तौर पे काम करे कि क्या चीज़ें चल रही हैं देश के अंदर, वो एक इन्फॉर्मेशन लेकर आए, एक ऐसा मंच दे जहां पर वो सारी इन्फॉर्मेशन हो, जहां लोग समाज में होने वाली घटनाओं के बारे में जान सकें। मीडिया, मीडिया को यह समझाना चाहिए कि उसकी भूमिका जो है उन मुद्दों को उठाना है, समझना चाहिए कि उन मुद्दों को उठाए जो जनता सामना कर रही है, जैसे महंगाई का, जैसे बेरोजगारी का, वो उन चीज़ों को उठाए। मीडिया उनकी आवाज़ बन सकता है जो अपनी बात नहीं रख सकते। मीडिया को फैसला नहीं सुनाना चाहिए, क्योंकि फैसला सुनाने के लिए हमारे देश में एक अलग से सिस्टम है जिसे जुडिशरी कहा जाता है। मीडिया को अदालत के मामलों में दखल न देकर अपनी नैतिकता, अपनी सोशल जिम्मेदारी को समझना चाहिए, अपनी विश्वसनीयता। आज की डेट में ट्रस्ट खत्म हो गया है जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है उसके ऊपर, लोग जो मीडिया है उसका मजाक उड़ा रहे हैं, उनके ऊपर कोई यकीन नहीं करता। तो यहाँ पर अपनी विश्वसनीयता को बनाए रखना चाहिए, ये सब काम करना चाहिए मीडिया को। तो उम्मीद करता हूँ कि आज आपको जो ये कंगारू कोर्ट है, जो ट्रायल बाय मीडिया है, ये कंप्लीटली समझ में आ गया होगा। वीडियो पसंद आई है तो बेशक इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। पीडीएफ के लिए ऑलरेडी मैं आप लोगों को बता चुका हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.